Students, welcome back to your social science class. बच्चों, मैं आपको सिविक्स का लेसन नंबर फोर पढ़ा रही थी, key elements of a democratic government. तो हमने जाना था कि साउथ अफ्रीका में कैसे अपार्टेड लॉ के अगेंस्ट स्ट्रगल करी लोगों ने, कैसे कब उसको नाइनटीन नाइन्टी फोर में वो डेमोक्रेटिक कंट्री बनी, डेमोक्रेटिक कंट्री बनी है। तो उसके बाद फिर हमने पढ़ा था कि पार्टिसिपेशन, लोग कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो लोग अपना रिप्रेजेंटेटिव चूज़ करते हैं, उसको वोट दे करके जिताते हैं, यानी कि इलेक्शन उसका एक की एलिमेंट था। फिर हमने बात करी अदर वेज, अदर वेज में हमने जाना था धरना, स्ट्राइक्स, रैलीज, ये सब करके। Now our next topic is need to resolve conflict. Conflict को ख़त्म करने के लिए भी या उसको रिजॉल्व करने के लिए हमें गवर्नमेंट की ज़रूरत पड़ती है। तो सबसे पहले कॉन्फ्लिक्ट्स हैं क्या? Conflicts are the arguments और फाइट्स। अब ये किसी के भी बीच में हो सकते हैं बेटा। इसका एग्जाम्पल आप दो, आप अपने घर में भाई बहनों के बीच में भी देख सकते हैं। किसी एक चीज़ को लेकर के उसका व्यू अलग होगा और आपका व्यू अलग होगा, तो हम लोगों के बीच में या आप लोगों के बीच में भी थोड़ा सा आर्ग्यूमेंट हो जाता है। लेकिन अब ये आर्ग्यूमेंट तब हमारे लिए अच्छा नहीं होता है जब ये वायलेंस हो जाता है, यानी वायलेंट हो जाता है, लोग एक दूसरे को मारने लगते हैं, पथराव करने लगते हैं, एक ग्रुप से दूसरे ग्रुप के बीच में लड़ाइयाँ होने लगती हैं। So at that time we need a government to resolve that. अब कॉन्फ्लिक्ट्स होते कौन कौन से तरीके से हो सकते हैं? तो conflicts occurs when people of a different culture, religion, region और economic background do not get along with each other और when some among them feel they are being discriminated. कुछ लोग, कुछ जाति के लोग, कल्चर के लोग आपस में हो सकता है, या कुछ लोग सम को लगे कि उनको डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है, उनके साथ भेदभाव किया जा सकता है, तो उस समय कॉन्फ्लिक्ट हो जाए। अब ये कॉन्फ्लिक्ट हमारे लिए फियर और टेंशन भी क्रिएट करता है सोसाइटी में, जब ये कैसा हो जाता है, वायलेंस हो जाता है, लोग मारधाड़ करने लगते हैं, दुकानें जलाने लगेंगे, लोगों को पत्थर मारने लगेंगे। So the government is responsible for helping to resolve conflict. So government will help us. Now there are the some few conflicts जो हम देखते हैं, that is a religious celebration. Followers of one religion may object to the route of the religious procession. Conflict can happen when two groups do not get along with each other. For example, there could be a conflict if one group stops another group from taking out a procession through a particular route. अब यहाँ पे जब रूट की बात की जा रही है तो मैं आपको बताऊँ, जैसे कि जब हिंदुओं का फेस्टिवल आता है गणेश चतुर्थी, जब हम गणेश जी का विसर्जन करने जाते हैं या माता की चौकी निकालते हैं, ऐसे ही मुस्लिम में जब ताजिया निकलता है तो अगर एक रूट पे लोग अपनी रिलीजन के लोग लेकर के जा रहे हैं तो दूसरा लोग आकर के अगर उसके बीच में इंटरफेयर करते हैं, उसको ले जाने में रोकते हैं या कुछ करते हैं, तो उनके बीच में आर्ग्यूमेंट्स या कॉन्फ्लिक्ट अराइज होने लगता है। इसको कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के लिए गवर्नमेंट क्या स्टेप लेती है, उनको बुला करके उनसे बात करती है, उनको पहले से ही बता देती है कि उनको किस रूट से जाना है। उस दिन सिटी में ये पहले से ही बता दिया जाता है कि इस वाले रूट से इस टाइम से इस टाइम तक उनकी ही जो रूट है, जो उनका रिलीजियस सेलिब्रेशन का जो है वो उस जगह से निकलेगा, तो वो रूट बंद रहेगा बाकी पब्लिक के लिए। Now, the conflicts also happen when people feel they are being discriminated against and hence being denied equal privileges. यानी कि डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है, उनको इक्वल प्रिविलेजेस नहीं मिल रही, बराबरी की चीज़ें नहीं मिल रही हैं, तब भी कॉन्फ्लिक्ट अराइज हो जाता है। Then आता है शेयरिंग ऑफ रिवर वाटर। अब रिवर वाटर शेयर करने की अगर बात होती है तो यहाँ पर स्टेट्स के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है। एक स्टेट से कोई रिवर बहती हुई दूसरे स्टेट, दूसरे स्टेट से तीसरे स्टेट जा रही है और तीनों ही स्टेट अगर उसका वाटर यूज़ कर रहे हैं तो जो अपर स्ट्रीम वाला होगा अगर वो पानी छोड़ेगा नहीं तो नीचे वाले स्टेट्स को पानी नहीं मिलेगा। So it arises a conflict. Now अब जब मैंने स्टेट्स की बात करी तो now I am going to tell you about the Kaveri water dispute between Karnataka and Tamil Nadu. So बच्चों, आपने सबने मैप देखा है इंडिया का, आप जानते हैं कर्नाटक जो है ऊपर है और तमिलनाडु उसके नीचे आता है, यानी कर्नाटक जो है वो अपर स्ट्रीम पर है और तमिलनाडु डाउन स्ट्रीम पर है। सो, दोनों, दोनों ही स्टेट के डैम बने हुए हैं रिवर कावेरी पर। कावेरी रिवर कर्नाटक से होती हुई तमिलनाडु जाती है। दोनों ही स्टेट इसका वाटर यूज़ करते हैं इरिगेशन के लिए, वाटर सप्लाई के लिए। इवन कर्नाटक के बेंगलुरु शहर में जो वाटर सप्लाई होती है वो उसी वाटर से की जाती है। अब कॉन्फ्लिक्ट अराइज होगा जब एक स्टेट दूसरे स्टेट को वाटर नहीं देगा, यानी कि अपर स्ट्रीम वाला स्टेट जब तक वाटर पानी को छोड़ेगा नहीं तो डाउन स्ट्रीम वाले को मिलेगा नहीं। अब इसको रिजॉल्व कैसे किया जा सकता है? The central government has to step in. Central government को उसमें अंदर आना पड़ता है, मतलब उस कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट को स्टेप लेना पड़ता है that a fair distribution is worked out, कि फेयर डिस्ट्रीब्यूशन हो, दोनों ही स्टेट को बराबरी से पानी मिल जाए और उनकी रिक्वायरमेंट भी पूरी हो जाए। अब कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करने के तरीके हैं जो कि हमें मालूम है, हमारा जो भी कॉन्फ्लिक्ट होता है वो गवर्नमेंट रिजॉल्व करती है। कई बार पुलिस हमारे बीच में आ करके कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करती है, दो लोगों के बीच में झगड़ा झगड़ा हो सकता है या कुछ ग्रुप के बीच में, तो पुलिस आकर के उसे रिजॉल्व कर देती है। कई बार हम कोर्ट से भी हेल्प लेते हैं तो कोर्ट हमारा कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करती है, जस्टिस प्रोवाइड करती है।
जब आपने देखा स्टेट्स की बात आई तो सेंट्रल गवर्नमेंट उसको करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट देखती है कि वो काम सही तरीके से हो जाए और कॉन्फ्लिक्ट भी रिजॉल्व हो जाए। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है equality and justice. So in a democratic society country we equality and justice, equality नहीं होगी तो डेमोक्रेसी नहीं है वहाँ पर। यानी कि अगर सारे लोगों को वोट देने का अधिकार मिला हुआ है, यानी कि सबको इक्वली ट्रीट किया जा रहा है, हर किसी को हर जगह जाने की परमिशन है, इसका मतलब वहाँ पर इक्वालिटी है। किसी के साथ कोई मतभेद नहीं किया जा रहा है कि ये जॉब सिर्फ पर्टिकुलर मैन के लिए है या गर्ल के लिए है, या सिर्फ इस स्कूल में आ, क्या कहते हैं गर्ल्स को नहीं, गर्ल्स कह रहे हैं, इस पर्टिकुलर स्कूल में टीचर्स में सिर्फ और सिर्फ मेंस को ही जॉब मिलेगा या इस स्कूल में सिर्फ पर्टिकुलर फीमेल को ही जॉब मिलेगा, तो ऐसा नहीं है। कोई एक जगह से दूसरे स्टेट में जा कर के जॉब कर सकता है, पढ़ाई कर सकता है। It depends कि वो किस चीज़ के लिए काम कर रहे हैं। जब मैंने बात करी पर्टिकुलर की पढ़ाई को लेकर के, येस, यहाँ पर हमारे कंट्री में बहुत तरीके के स्कूल बने हैं। हो सकता है कुछ स्कूल सिर्फ बॉयज़ के लिए, कुछ गर्ल्स के लिए, तो वो that is that institution, वो इंस्टीट्यूशन। मगर किसी भी इंस्टीट्यूशन में ऐसा नहीं है कि कोई भी बच्चे को पढ़ाया नहीं जाएगा, कि पर्टिकुलर कास्ट के ही बच्चों को पढ़ाया जाएगा। इक्वालिटी और जस्टिस मैं कह सकती हूँ that are the two sides of one coin, यानी कि एक सिक्के के दो पहलू हैं, इन दोनों को एक दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता है। जब मैं इक्वालिटी की बात कर रही हूँ तो मैं आपने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था कि हमारे कंट्री में अनटचेबिलिटी का वो था कि हम लोग अपर कास्ट और लोअर कास्ट में हम लोगों ने अपने आप को बांट रखा था। जो अनटचेबल थे या लोअर कास्ट के लोग थे वो वो पब्लिक प्लेसेस पे नहीं जा सकते थे जहाँ पे अपर कास्ट के लोग जाते थे। मंदिर में जाना उन्हें अलाउड नहीं था, उन्हें पब्लिक बसेस, पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करना अलाउड नहीं था। वो जहाँ से सारे लोग पानी भरते थे वहाँ से पानी नहीं ले सकते थे, नल से पानी नहीं पी सकते थे। सो डॉक्टर अंबेडकर के साथ और भी बहुत सारे लोगों ने मिल करके इसके लिए काम किया था। And the government also recognized this and make special provision for the group within a society that are unequal. अगर मैं प्रेजेंट टाइम में कहूँ इन our society, सो एक जनरल टेंडेंसी है लोगों के बीच में कि they make a difference between a girl child and a boy child. अब वो इनइक्वालिटी कैसे हो सकती है कि बॉय को ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिले, गर्ल को ना मिले, या हम पहले से ही डिसाइड करके रख लेते हैं कि गर्ल्स को क्या कहते हैं ज़्यादा पढ़ाना नहीं है, उनके ऊपर पढ़ाई पर पैसा नहीं खर्च करना है, बॉयज़ के ऊपर करना है, क्योंकि लड़कियों की तो शादी करके उन्हें घर ही संभालना है, तो they should learn the how to take care of the home, खाना कैसे बनाना है, ये सब। So that has to be change. Government ने उसके लिए भी काम किए हैं, बहुत सारे स्कूल खोले हैं जहाँ पे गर्ल्स को पढ़ाया जाता है, गवर्नमेंट स्कूल्स में गर्ल्स की फ़ीस माफ़ करी गई है, कई जगह बहुत कम कर दी गई है। अगर सिंगल गर्ल चाइल्ड है तो उसकी एजुकेशन फ्री करी गई है गवर्नमेंट स्कूल में। सो इस तरीके के बहुत सारे स्टेप्स लिए गए हैं। So students, I think this should we can see that everywhere. ये जो गर्ल और बॉय वाला डिफरेंस है वो हम लोगों को आसानी से देखने के लिए भी मिल जाता है, चाहे वो एजुकेटेड हो या अनएजुकेटेड हो। देन अब कॉन्स्टिट्यूशन, अब Indian constitution lays down the basic rules और laws that have to be followed by everyone. अब हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन या ना जो हमारा भारतीय संविधान है, इसने कुछ रूल्स और रेगुलेशन लॉज बनाए हैं जिसको हर किसी को फॉलो करना है। और ये जो लॉज हैं ये दोनों लोगों को फॉलो करने हैं, गवर्नमेंट को भी फॉलो करने हैं और पीपल यानी कि उसके सिटीजन को भी फॉलो करने हैं। Conflict and differences have to be resolve according to these laws. जो हमारे कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, जो डिफरेंसेस हैं, इनको रिजॉल्व भी हम इन्हीं लॉज के अंतर्गत करते हैं। अब ये जो लॉज बने हैं इसमें सबको इक्वल रख करके काम किया गया है। ऐसा नहीं है कि अगर कोई बहुत बड़े घर का बच्चा है उसने कुछ क्राइम कर दिया या उसने कुछ गलत किया तो उसको पनिशमेंट नहीं मिलेगी, और गर, ऐसा नहीं है। द लॉज वाज सेम, जो गरीब ने किया है या अमीर ने किया है दोनों के लिए बराबर है। Either it has been done by the boy और a girl, but there are the some, कहते हैं ना, उसके अंदर कुछ uh, लिखे गए हैं, रूल्स लिखे गए हैं, उनके अंदर कुछ uh, वो दिए गए हैं, स्टार लगा करके सर्कमस्टांसेस दी गई हैं कि अगर ऐसा है तो ऐसा होना चाहिए, ऐसा है तो ऐसा होना चाहिए, but there is a rule कि सबको बराबर में दिया गया है। In India equality and justice have been promoted by the constitution in many ways. सबसे पहला, सबको वोट देने का अधिकार मिला हुआ है। हमको इस चीज़ की फ्रीडम है कि हम अपना जो भी धर्म है उसको, कोई भी धर्म को हम फॉलो कर सकते हैं, कोई भी भाषा बोल सकते हैं, अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं फ्रीली। और हमको हमारे रंग, हमारी जाति, हमारे धर्म के बिहाफ पर डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा। So class, I think all of you have understand the chapter number 4. Now I'm going to send you the worksheet so you can do it. If you have any query, you can ask me. Thank you, class.